प्रधानमंत्री किसान samman nidhi yojana का जिन जिन लोगों का यहाँ पर लिस्ट में नाम था और जिन लोगों का केवाईसी हो चुका था उन सभी का आज पेमेंट आ चुका है। तो पेमेंट आया है अथवा नहीं आया है हम कैसे चेक करेंगे, और जिनका पेमेंट नहीं आया है तो कारण क्या था कि पैसा उनका नहीं आज आ पाया है, उन सभी का कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। उससे पहले अगर हमारे चैनल पर अगर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करके अपने सारे व्हाट्सएप ग्रुप के दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि इस वाले वेबसाइट पर आप इस वाले यूट्यूब चैनल पर आइएगा, यहाँ पर आपको सभी रिलेटेड आपको वर्क मिलेगा। इसमें जो किसान से संबंधित हो या और भी किसी से संबंधित हो या कॉलेज से संबंधित हो, इसमें आपको सारा डिटेल आपको देखने को मिल जाएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूँ कि pm kisan samman nidhi yojana का पेमेंट कैसे मिलेगा और कैसे चेक करना होगा और आ, किस कारण से जिनको नहीं मिला है तो उनका कारण क्या था कि नहीं मिला है, तो उन सभी का कंप्लीट जानकारी मिलेगा। तो सबसे पहले आपको न्यू पेज ओपन करना है और न्यू पेज ओपन करने के बाद आपको टाइप करना है pm kisan. इस तरीके से सर्च करेंगे और यहाँ पर सर्च कर लेंगे। सर्च करने के बाद ये वाला पेज ओपन होगा, इसको आपको सबसे पहले ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको ये वेबसाइट इस तरीके से देखने को मिलेगा। मैंने इस वेबसाइट के बारे में आज सुबह ही वीडियो बनाया था कि वेबसाइट इसमें चेंजिंग आया और चेंजिंग आने के बाद कैसे कैसे चेक करना है उन सभी का कंप्लीट जानकारी दिया था। तो उस वाले वीडियो को अगर आप देखना चाहते हैं तो क्या क्या उसमें चेंजिंग आया हो उसमें आप जाकर वीडियो को देख सकते हैं। तो सबसे पहले इस वाले वेबसाइट पर आ जाना है, ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। नीचे आइएगा और नीचे आने के बाद आपको इस तरीके से पेज देखने को मिलेगा, जो यहाँ पर आपको लिखा हुआ है Beneficiary status यहाँ पर लिखा हुआ है। तो क्या करना है कि Beneficiary status पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपको पेज इस तरीके से देखने को मिलेगा, जो यहाँ पर ऑप्शन दो रहेगा। यहाँ पर पहला है मोबाइल नंबर और दूसरा यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर। तो यहाँ पर जो भी आप इसमें से चूज करें, जैसे मान लीजिए मोबाइल नंबर यहाँ चूज कीजिएगा तो यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डालना होगा। इसके बाद ये वाला जो कैप्चा जो सामने जो दिखाई दे रहा होगा, तो यही जो दिखाई दे रहा है यही वाली आपको जस्ट लाइक इसमें फिलअप कर देना है। जिस तरीका से लिखा हुआ है उसी तरीके से इसमें फिलअप करना है। इसके बाद गेट डाटा पर क्लिक करना है। तो चलिए मैं इसमें आपको लाइव प्रूफ दिखाता हूँ कैसे आपको पेमेंट चेक करना है कि मिला है अथवा नहीं, और नहीं मिला है तो क्या करना है कि नहीं मिला है, यहीं आपको सारा जानकारी मिल जाएगा। तो चलिए यहाँ पर सारा डिटेल फिलअप कर लेता हूँ। डिटेल्स मैं इस तरीके से फिलअप कर चुका हूँ, जैसा कि आपको यहाँ पर शो हो पा रहा है। ये वाला कैप्चा जो था इस वाले बॉक्स में उसी तरह से फिलअप किया हूँ और यहाँ पर ये मोबाइल नंबर चूज किया था, यहाँ पर मैंने मोबाइल नंबर डाल लिया है। इसके बाद गेट डाटा पर क्लिक करना था, चलिए मैं यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ। गेट डाटा पर क्लिक करते ही आपको इस तरीके से पेज देखने को मिलेगा। जो भी डिटेल्स होगा आपको यहाँ पर शो हो जाएगा, आपके नाम से, जिसके नाम से होगा यहाँ पर शो कर जाएगा डिटेल। और डिटेल शो करने के बाद चलिए मैं आपको यहाँ ही दिखाता हूँ कि आपको जिनका पैसा मिला होगा अथवा नहीं। तो मिला है तो यहाँ पर देख रहे हैं स्टेटमेंट में, यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर installment, यहाँ पर फर्स्ट सेकेंड इनका installment मिल चुका है, या थर्ड installment अभी आज वाला जो है आज अभी तक नहीं आया है, इनका प्रोसीड में है। तो यहाँ पर प्रोसीड में है तो यहाँ पर हंड्रेड परसेंट आपको है कि पैसा आएगा ही, आपको यहाँ पर दिखाया जा रहा है। और इसका कारण भी मैं बताता हूँ क्यों हंड्रेड परसेंट मैं बोल रहा हूँ। चलिए मैं ऊपर चलता हूँ थोड़ा सा, जो मेन इसका पेज है तहाँ।
तो मेन बेनिफिशरी का जो स्टेटस पेज जो होता है यही वाली पेज है, जो मेन पेज यही होता है, जो यहाँ पर आपका सारा डिटेल अवेलेबल होता है। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर सभी डिटेल आपका मिला लेना है। मिलाने के बाद आपको क्या करना है कि रजिस्ट्रेशन स्टेटस में यहाँ पर आप देखेंगे, रजिस्ट्रेशन स्टेटस में यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन डन होना चाहिए। दूसरा में यहाँ पर रजिस्ट्रेशन डेट यहाँ पर तो दिखाया गया है, सही है। इसके बाद यहाँ पर लिखा गया है आधार डेमो ऑथेंटिकेशन यहाँ पर होना चाहिए। जो आधार डेमोक्रेशन ऑथेंटिकेशन जो होगा यहाँ पर आपका सक्सेस होना चाहिए। साथ साथ में यहाँ पर ई के वाई सी आप चेक करना होगा पहले कि ई के वाई सी आपका डन है अथवा नहीं है। जिनका ई के वाई सी अभी तक डन नहीं होगा उनका पैसा नहीं आया होगा, और जिनका यस है और जिनका पैसा नहीं आया है तो उनको आज से कल तक पैसा आ जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको के वाई सी चेक कर लेना कि के वाई सी आपका हुआ है अथवा नहीं। इसके बाद यहाँ पर एलिजिबिलिटी का यहाँ पर चेक करना है कि आप पैसा लेने के लिए एलिजिबल हैं या था नहीं। तो नहीं होंगे तो यहाँ पर नो लिखेगा, अगर होंगे तो यहाँ पर यस लिखेगा, यानी कि हंड्रेड परसेंट आपका पैसा आएगा। पैसा आने का मोड यहाँ पर देख सकते हैं कौन मोड से आपका पैसा आएगा। तो देखिए यहाँ पर इनका आधार मोड से पैसा आएगा, यानी कि आधार में जो भी इनका बैंक लिंक होगा, यानी कि बैंक के साथ जो भी आधार कार्ड लिंक होगा तो उनका उसी वाली बैंक में पैसा आएगा। यहाँ पर अकाउंट के माध्यम से नहीं जाएगा क्योंकि यहाँ पर अकाउंट नो लिखा हुआ है। यहाँ पर जो आधार कार्ड में कहने का मतलब ये है कि जैसे आधार कार्ड से आप पैसा निकालते हैं जिस अकाउंट से, उसी अकाउंट में आपको पैसा जाएगा। यहाँ पर P F M S status bank यहाँ पर लिखा हुआ है, जैसे ही पैसा आ जाएगा तो यहाँ पर सक्सेस लिख देगा। इसके बाद यहाँ पर लैंड सीडिंग देखना चाहिए, यहाँ पर यस होना चाहिए तभी आपका पैसा आएगा। तो इन सभी डिटेल को आपको, जानकारी को आपको बिल्कुल ध्यान में रखना होगा तभी आपका पैसा आएगा। तो ये सब आपको कारण है कि जिनका पैसा नहीं आया होगा। तो जिनका जो जो मैं यहाँ पर डिटेल बताया हूँ वो डिटेल आपके पास होना चाहिए, सही होना चाहिए, तभी आपका पैसा आएगा, वरना आपका पैसा नहीं आएगा। तो सबसे पहले के वाई सी आप ज़रूर चेक कर लेंगे। इनका जो installment है, आज का installment आना था लेकिन अभी तक इनका installment नहीं आया है, तो हो सकता है इनको कल तक यहाँ पर installment इनका शो हो जाएगा। तो इस तरीके से अपना Beneficiary status को चेक कर सकते हैं। अगर आपका पैसा आया है अथवा नहीं आया है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आपको अगर कहीं प्रॉब्लम है, अगर मान लीजिए पैसा नहीं आया है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। कारण मैं आपको बता दूंगा क्यों कारण है। जो मैं आपको इस वीडियो में बताया हूँ कारण, उस वाला कारण को आप ज़रूर एक बार चेक कर लीजिए। जिनका पैसा नहीं आया है वो आप यहाँ पर ज़रूर चेक कर लें। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ।